Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं class 8 के computer के Chapter 7 के question answers को, जो कि है introduction to PHP। और इस पूरे चैप्टर को जो है मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। इस चैप्टर को जो है मैंने 3 पार्ट में एक्सप्लेन करा था, तो अगर आप लोगों ने वो तीनों पार्ट नहीं देखे हैं तो आप लोग उनको देख लेना। उन वीडियोज़ की जो लिंक है वो आपको जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप लोग जो है उसको चेक कर लेना और देख लेना, जिससे कि जो आप लोग को question answer ईजिली समझ में आ जाए और फिर जो आप इसको ईजिली एग्जाम में भी कर पाएंगे। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के question answers को। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के पार्ट 1 को, जिसमें कि जो है फिल इन द ब्लैंक्स हैं। तो चलिए इन फिल इन द ब्लैंक्स को डिस्कस कर लेते हैं। पहले वाले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। The dash displays the various option that are use for performing different activities. तो आपको बताना है ऐसी क्या चीज़ है जो कि डिस्प्ले करती है वेरियस ऑप्शन जिनकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, डिफरेंट एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा मेन्यू बार, क्योंकि ये बात हो रही है नोटपैड प्लस प्लस की। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, जिसमें कि बोला गया है the tool bar consist of dash that are frequently use while creating, editing, formatting and debugging the code. तो टूल बार में जो है ऐसी क्या चीज़ें होती हैं जिनको कि आप फ्रीक्वेंटली यूज करते हैं, किस काम के लिए, एडिटिंग के लिए या फिर फॉर्मेटिंग या डिबगिंग करने के लिए कोड की। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा कमांड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें कि बोला गया है the dash window is use to write and edit the code. कौन सी विंडो जो है जिसकी हेल्प से आप क्या करते हैं, राइट करते हैं और एडिट करते हैं अपने कोड को। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका code editor window. Next question की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 4। इसमें बोला गया है the dash displays the status related to the characters, lines, column and a selection of the current file you are working with. तो क्या चीज़ जो है डिस्प्ले करती है इन सब चीज़ों का स्टेटस। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका स्टेटस बार। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की। इसमें बोला गया है an operator needs one और more dash to perform any operation. एक ऑपरेटर को जो है एक एक से ज़्यादा किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है टू परफॉर्म एनी ऑपरेशन। तो यहाँ पे आ जाएगा ऑपरेंट। ऑपरेंट्स पे ही जो है ऑपरेटर को हम अप्लाई करते हैं और उन्हीं पे जो है क्या करता है ऑपरेटर फंक्शन परफॉर्म करता है। तो ये कंप्लीट हो गए इस चैप्टर के फिल इन द ब्लैंक्स। मुझे लग रहा है आप लोग को क्लियर हो गए होंगे। अब बात कर लेते हैं इस चैप्टर के ट्रू फॉल्स की। तो ट्रू फॉल्स की अगर हम बात करें तो पहला ट्रू फॉल्स दे रखा है इन्होंने, in PHP an identifier can consist of any combination of letters, digit and underscore. कहने का मतलब यह है कि PHP में जो आपका आइडेंटिफायर होता है वो आपके किसी भी लेटर के कॉम्बिनेशन से हो सकता है, उसमें डिजिट भी हो सकती है और उसमें अंडरस्कोर भी हो सकता है। तो ये स्टेटमेंट ट्रू या फॉल्स है, तो ये हो जाएगा आपका ट्रू, ये बात बिल्कुल सही है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। इसमें बोला गया है in PHP both upper case and lower case letters can be use in naming an identifier. मतलब कि बोल रहे हैं यहाँ पे कि PHP में जब आप आइडेंटिफायर का नेम बनाते हैं तो उस केस में अपर केस और लोअर केस दोनों ही लेटर्स का आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट क्या है, पूरी तरीके से ट्रू है। बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 3 की। इसमें बोला गया है the relational operators are use to evaluate two और मोर कंडीशनल स्टेटमेंट्स। मतलब कि जो रिलेशनल ऑपरेटर होते हैं जो कि मैंने आपको पढ़ाए थे, उनका यूज़ किया जाता है दो या दो से ज़्यादा कंडीशनल स्टेटमेंट्स को इवेल्युएट करने के लिए। तो ये स्टेटमेंट ट्रू या फॉल्स है, तो ये स्टेटमेंट जो है पूरी तरीके से फॉल्स है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर फोर की। The post method is use with the form tag. तो ये क्वेश्चन बोल रहा है कि पोस्ट मेथड को हम फॉर्म टैग की हेल्प से ही यूज़ करते हैं। तो ये स्टेटमेंट ट्रू या फॉल्स है, तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा ट्रू। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, जिसमें कि बोला जा रहा है an identifier name starts with and, मतलब कि जो आइडेंटिफायर का नेम होता है वो हमेशा किससे स्टार्ट होता है, एंड के साइन से स्टार्ट होता है। तो ये स्टेटमेंट ट्रू या फॉल्स है, तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा फॉल्स। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को ये ट्रू फॉल्स भी समझ में आ गए होंगे। अब हम बात करते हैं इस चैप्टर के अगले सेक्शन की, जिसमें कि जो आपको वन वर्ड में आंसर देने हैं। तो चलिए इन क्वेश्चन को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर बोला गया है, what is the ability of a code to run on any kind of operating system is called. मतलब कि जो कोड है उसकी एबिलिटी है कि वो किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे रन कर सकता है, तो इस एबिलिटी को क्या बोला जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका पोर्टेबिलिटी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की, इसमें बोला है name the component that display the name of current code window. मतलब कि नोटपैड प्लस प्लस में कौन सा ऐसा कंपोनेंट होता है जो कि करंट कोड विंडो का नेम डिस्प्ले कराता है, तो इसका आंसर हो जाएगा टाइटल बार। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, name the window that is use to write the code. कौन सी विंडो होती है जिसमें कि हम कोड को राइट करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा code editor window. Question number four की बात कर लेते हैं, इसमें बोला जा रहा है what are the website that share the user data with each other called. मतलब कि ऐसी वेबसाइट्स को क्या बोला जाता है जो कि डेटा यूजर का एक दूसरे के साथ में शेयर करती हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डायनेमिक वेबसाइट्स। तो ये सेक्शन भी कंप्लीट हो गया है, मुझे लग रहा है आप लोगों को ये भी क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं अगले सेक्शन की, जिसमें कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है। तो चलिए इन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पे बोला जा रहा है dash operators are use to perform the basic mathematical calculation. मतलब कि कौन से ऑपरेटर होते हैं जिनकी हेल्प से हम बेसिक मैथमेटिकल कैलकुलेशन करते हैं। तो ऑप्शंस में है अर्थमेटिक, लॉजिकल एंड रिलेशनल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, अरिथमेटिक। अरिथमेटिक जो ऑपरेटर होते हैं ये आपके क्या करते हैं, मैथमेटिकल कैलकुलेशन परफॉर्म करते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की, इसमें बोला गया है the dash operator determine the relation between two और मोर ऑपरेंड्स। मतलब कि कौन से ऑपरेटर ऐसे होते हैं जो कि डिटरमाइन करते हैं रिलेशन को दो या दो से ज़्यादा ऑपरेंड के बीच में। तो ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए है लॉजिकल, बी है रिलेशनल और सी है अरिथमेटिक। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा आपका रिलेशनल, मतलब कि जो बी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड की, इसमें बोला गया है a dash is an application that can be installed on a local machine और रिमोट मशीन। मतलब कि ऐसा कौन सा एप्लीकेशन होता है जिसको कि आप अपने लोकल कंप्यूटर पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं और रिमोट कंप्यूटर पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसके लिए ऑप्शन है, ऑप्शन ए है वेब सर्वर, बी है इंटरप्रेटर और सी है कंपाइलर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जो कि है वेब सर्वर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की, literals are a Dash of character that represent the value that represent the values in a program and are stored in a variable. तो बेसिकली यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो लिटरल्स होते हैं जो कि वेरिएबल के अंदर स्टोर होते हैं, तो वो क्या चीज़ होते हैं करेक्टर्स का। तो ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए है टेबल, बी है लिस्ट और सी है सीक्वेंस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी सीक्वेंस। ये जो है करेक्टर्स का क्या होते हैं, सीक्वेंस होते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव में बोला गया है in PHP a variable name start with the dash, मतलब कि PHP में जो वेरिएबल का नेम होता है वो किससे स्टार्ट होता है। तो इसके लिए ऑप्शन हैं, ऑप्शन ए है डॉलर, बी है एंड और ई है एट द रेट। यहाँ पे लिखने से रह गया है तो आप लोग जो है यहाँ पे एट द रेट को बना लेना। तो इसके करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए डॉलर, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया था कि जो भी वेरिएबल का नाम होता है PHP में उससे पहले जो है डॉलर का साइन लगा रहता है। तो इस तरीके से ये कंप्लीट हो गया इस चैप्टर के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। अब हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के question answers को। तो बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। तो पहले क्वेश्चन में यहाँ पे बोला जा रहा है list any two advantages of PHP, मतलब जो PHP लैंग्वेज है इसके दो एडवांटेज आपको यहाँ पे बताने हैं। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं। तो दो एडवांटेजेस की अगर हम बात करें तो पहला है it is easy to learn and use, मतलब जो PHP लैंग्वेज है ये बहुत वाइडली यूज़ की जाती है सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग के लिए, और ये जो लैंग्वेज है इसको आप इजीली लर्न कर सकते हैं और यूज़ भी कर सकते हैं। दूसरे एडवांटेज की अगर हम बात करें तो code written with PHP can run on any operating system, मतलब कि जो भी कोड आप PHP में लिखेंगे वो किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे आपका रन कर सकता है, जैसे कि विंडोज़ हो गया, लाइनक्स हो गया, मैकिनटॉश हो गया। तो इस तरीके की जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं इन सभी पे जो है PHP का कोड ईजिली रन कर जाता है। तो ये भी जो है एडवांटेज है PHP का। तो ये दो एडवांटेज मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, अगर आप चाहें तो इनसे हटके भी कोई एडवांटेज लिख सकते हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है व्हाट आर आइडेंटिफायर्स, कि आइडेंटिफायर्स जो होते हैं PHP में वो क्या होते हैं। तो चलिए इसके आंसर की भी बात कर लेते हैं। तो आइडेंटिफायर्स की अगर हम बात करें तो क्या होते हैं, एक तरीके के नेम होते हैं जो कि आप PHP लैंग्वेज में देते हैं वेरिएबल्स को, फंक्शंस को, क्लासेस को, कॉन्स्टेंट्स को, या फिर जो है अदर प्रोग्रामिंग एलिमेंट्स को। मतलब कि आपके प्रोग्राम में किसी भी एलिमेंट को कोई आपने नेम दिया है तो वो क्या होता है, एक तरीके का आइडेंटिफायर होता है। तो इस तरीके से हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन में बोला गया है what are the significance of a variable, variables की जो है क्या सिग्निफिकेंस होती है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें इसके आंसर की तो वेरिएबल जो होते हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं प्रोग्रामिंग में, क्योंकि ये आपको अलाउ करते हैं कि आप जो है इनमें वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं, वैल्यूज़ को जो है मैनिपुलेट कर सकते हैं, कोड को रीयूज़ कर सकते हैं और डायनामिक डेटा के साथ में आप वर्क कर सकते हैं, अपने कोड को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो ये सारा काम करने में जो है आपको वेरिएबल हेल्प करते हैं और जो आपका कोड होता है उसकी रीडेबिलिटी भी एक तरीके से बढ़ा देते हैं। तो इस तरीके से ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। मुझे लग रहा है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। देखिए यहाँ पे जो मैं आपको क्वेश्चन आंसर करा रहा हूँ तो बहुत ज़्यादा डिटेल में मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। अगर आप लोगों को सारी चीज़ें डिटेल में समझनी है तो इस चैप्टर की जो एक्सप्लेनेशन वाले वीडियोस हैं उनको आप लोग देख लीजिएगा, सारे के सारे जो डाउट्स होंगे वो आपके क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पे मेरा फोकस है कि मैं आप लोगों को जो है क्वेश्चंस के आंसर प्रोवाइड कर दूँ और थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँ, जिससे कि आपको समझ में आ जाए कि क्वेश्चन क्या है, इसका आंसर क्या होना चाहिए। तो चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है क्वेश्चन नंबर फोर।
इसमें बोला गया है briefly explain the rules for naming variable. Variable को बनाने के क्या रूल्स होते हैं उनको आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करने के लिए बोला गया है। तो ये रूल जो है मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाए थे, क्या क्या रूल होते हैं। देखिए वेरिएबल का जो नेम है वो हमेशा स्टार्ट होना चाहिए किससे, डॉलर के साइन से। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और डॉलर के साइन के बाद में वेरिएबल का जो नेम होता है वो हमेशा किससे स्टार्ट होना चाहिए, वो स्टार्ट होना चाहिए किसी लेटर से या फिर अंडर स्कोर से। इसके अलावा जो वेरिएबल का नेम होता है उसमें लेटर्स आ सकते हैं, नंबर्स आ सकते हैं और अंडर स्कोर भी आ सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वेरिएबल का जो नेम होता है वो क्या होता है, केस सेंसिटिव होता है। जैसे कि माई वेर और माई वेर, यहाँ पे देखिए जो बी है वो कैपिटल में है और यहाँ पे बी कैपिटल में नहीं है। तो ये दोनों जो है वो क्या है, एक तरीके के अलग अलग वेरिएबल्स हैं। इसके अलावा PHP लैंग्वेज में जो कीवर्ड्स होते हैं वो आपके वेरिएबल के नेम में नहीं हो सकते। एंड लास्ट रूल है कि वेरिएबल के नेम में स्पेस अलाउ नहीं होता है। आप जो है किसी भी तरीके का स्पेस नहीं दे सकते वेरिएबल के नेम में। तो इस तरीके से हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में बोला है identify the valid and invalid variables and give reason for the invalid one. मतलब कि यहाँ पे जो है इस तरीके से लिस्ट दे रखी है और इसमें से आपको बोला जा रहा है कि आपको जो है वैलिड वाले वेरिएबल्स बताने हैं कि कौन से यहाँ पे वैलिड है और कौन से इनवैलिड है, और जो भी इनवैलिड है उनके लिए आपको रीज़न भी देना है कि वो इनवैलिड क्यों है। तो चलिए बात कर लेते हैं आंसर की। तो देखिए पहले वाले की अगर हम बात करें रोल नम, तो ये इनवैलिड है। क्यों इनवैलिड है? क्योंकि बीच में जो है स्पेस दे रखा है और अभी जो है मैंने आपको रूल में बताया कि वेरिएबल के नेम में स्पेस नहीं हो सकता। तो इसको सही करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, अंडरस्कोर के साइन का यूज़ कर सकते हैं। अगले वाले की अगर हम बात करें थ्री टर्म, तो ये भी इनवैलिड है। क्यों इनवैलिड है? क्योंकि जो वेरिएबल का नेम होता है वो नंबर से स्टार्ट नहीं हो सकता। वेरिएबल का जो नेम होता है वो हमेशा स्टार्ट किससे होता है, अल्फ़ाबेट से होता है या फिर अंडरस्कोर से होता है। तो इसको जो आप इस तरीके से बना सकते हैं, मतलब कि जो नंबर है वो बाद में आ सकता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें प्राइस यूनिट की, तो ये आपका वैलिड है। यहाँ पे जो भी नेमिंग रूल्स होते हैं वो सारे फॉलो हो रहे हैं, तो ये आपका सही है। नेक्स्ट अगर हम बात करें न्यू की, तो ये भी इनवैलिड है। क्यों इनवैलिड है? क्योंकि जो न्यू होता है वो क्या होता है, कीवर्ड होता है PHP में, और कीवर्ड जो होते हैं वो वेरिएबल का नेम नहीं हो सकते। इसको अगर आप चाहें तो इस तरीके से बना सकते हैं। लास्ट वाले की अगर हम बात करें तो ये भी इनवैलिड है। क्यों इनवैलिड है? क्योंकि यहाँ पे हाइफन का साइन यूज हो रहा है और हाइफन का साइन जो है अलाउ नहीं होता है। कोई भी स्पेशल करेक्टर जो है वेरिएबल के नेम में अलाउ नहीं होता है। सिर्फ और सिर्फ जो है आप अंडरस्कोर का साइन ही यूज़ कर सकते हैं वेरिएबल के नेम में। मतलब कि अगर आप चाहें तो यहाँ पे वेरिएबल का नेम इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला जा रहा है what is the difference between post and get method. ये दोनों मेथड जो है मैंने आप लोगों को पढ़ाए थे और वहाँ पे समझाया भी था इनमें डिफरेंस क्या होता है। अगर किसी को नहीं पता है तो यहाँ पे भी जो है मैं इसका आंसर दिखा देता हूँ और थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन भी कर देता हूँ। तो पोस्ट और गेट की अगर हम बात करें तो दोनों ही मेथड जो है वो क्या करते हैं, डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए यूज होते हैं, मतलब कि क्लाइंट एंड सर्वर के बीच में डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए यूज होते हैं। और इन दोनों में मेन डिफरेंस की अगर हम बात करें तो जो गेट मेथड होता है ये रिट्राइव करता है डेटा को किसी स्पेसिफाइड रिसोर्स से। तो इसमें होता क्या है, जैसे यूजर क्लिक करता है सबमिट वाले बटन पे तो गेट में जो डेटा होता है वो क्या होता है, यूआरएल में क्वेरी के फॉर्म में चला जाता है। और इस मेथड की हेल्प से मैंने पहले भी आपको बताया था कि कोई भी आपका सेंसिटिव डेटा है वो आपको सेंड नहीं करना चाहिए, मतलब कि सबमिट नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो जो डेटा होता है वो आपके यूआरएल में डिस्प्ले हो जाता है। जैसे कि पासवर्ड है या फिर क्रेडिट कार्ड नंबर है, इस टाइप का डेटा जो है आपको गेट मेथड में शेयर नहीं करना चाहिए। और अगर हम बात करें इसके कंपैरिजन में पोस्ट की, तो पोस्ट में क्या होता है, आप सबमिट कर सकते हैं डेटा को किसी स्पेसिफाइड रिसोर्स के लिए। तो पोस्ट मेथड में जब भी यूजर जो है डेटा को सबमिट करता है तो जो डेटा होता है वो एज अ क्या जाता है, मैसेज बॉडी जाता है। और ये मेथड जो है काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है सेंसिटिव डेटा को शेयर करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे जो है आपका डेटा एड्रेस बार में विजिबल नहीं होता है, मतलब कि यूआरएल में जो है आपको देखने को नहीं मिलता है। तो यही जो है मेन डिफरेंस है, गेट में जो है आपका डेटा डिस्प्ले हो जाता है और पोस्ट में जो है आपका डेटा डिस्प्ले नहीं होता है वेब ब्राउजर के एड्रेस बार में। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा कि गेट और पोस्ट में क्या डिफरेंस होता है। और इसी के साथ जो हमने इस चैप्टर के सारे के सारे क्वेश्चन आंसर कर लिए हैं, मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। अगर आप लोगों का कोई डाउट रह जाए तो आप लोग कमेंट करके पूछ लेना, मैं आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो स्टूडेंट आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अगले चैप्टर को। तो स्टूडेंट आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.